Hello, hi, very good evening, जय श्री श्याम, जय राधे राधे। आज अपन जो है वो भैंस की नस्लों के बारे में पढ़ेंगे। कुछ पहले से ही बता रहे हैं कि मैम आज अपन भैंस की नस्लों के बारे में पढ़ रहे हैं। चलो अच्छा है, बहुत अच्छा लगा आप जानकर कि आप लोग जो है वो इतना ख्याल रखते हैं कि अगली क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं। बहुत अच्छी चल रही होगी मेरे ख्याल से आप लोगों की स्टडी, अच्छे से आप घर पे पढ़ रहे होंगे। तो आप सभी जो है इसी तरीके से लगातार पढ़ते रहेंगे तो एग्जाम तक जो है वो बहुत अच्छी आपकी तैयारी हो जाएगी और सभी क्वेश्चन है आप एग्जाम में अच्छे से अटेंड कर सकते हैं। मैं ये कामना करती हूँ आप लोगों के लिए। तो चलिए आज अपन स्टार्ट करते हैं एनिमल हस्बेंड्री के बारे में। उससे पहले मैं कुछ बच्चों के नाम ले लेती हूँ। मनीष सेन है, मोनू मीणा है, योगेश है, प्रकाश है, Manish Sen, Ravi Chaudhary, very good evening, Sachin Verma नमस्कार, राजेंद्र कुमार बोले नमस्कार, बयाना भरतपुर से बहुत अच्छा, पोम सिंह है, पूरन सिंह है, माही है, मानुषी है, वेरी गुड इवनिंग। नेक्स्ट है प्रकाश तंवर है, सुमन खटीक है, Raj Yadav very good evening, Ram Chaudhary है, जय तेजा जी की जय तेजा जी भाई, मनीष सेन बार बार बोल रहे हैं very good evening, Monika Dev Jat good evening. भैंस की नस्लें पढ़ने वाले हैं। चलिए अब अपन स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। अपनी क्लास स्टार्ट करने से पहले अपन देख लेते हैं कुछ जो है वो भैंस के बारे में कुछ जनरल चीजें अपन देखें। भैंस जो है वो क्या होती है, क्या उसका साइंटिफिक नेम होता है, इसके अलावा जो है उसके अंदर कौन कौन सी नस्लें पाई जाती है, कितने टाइप की होती है, इनके बारे में आज अपन पढ़ने वाले हैं। उससे पहले, पढ़ने से पहले कुछ थोड़ा सा डेटा में आपको मैं जो है वो डेटा अपडेट कराना चाहूंगी गाय की नस्लों से संबंधित। गाय की नस्लें अपन पढ़ चुके हैं। सबसे पहले गाय की नस्लों के अंदर अपन ने कुल 41 नस्लें देखी थी जो रजिस्टर्ड थी। 41 की जगह आप वहां पर 50 नस्लें कर लो। 41 की जगह गाय की जो मान्यता प्राप्त नस्लें हैं वो 50 कर लेना भाई, थोड़ा सा अपडेट कर लेना उसको, अपडेट कर लेना जो डेटा है। गाय की नस्लें 41 की जगह 50 कर लेना। क्लियर है सबके? हाँ, गाय की नस्लें हैं वो 50 कर लेना, आप लोग अपडेट कर लेना। अब अपन बात करते हैं भैंस के बारे में। भैंस के बारे में अपन देखते हैं। स्टार्ट करने से पहले, नस्लें स्टार्ट करने से पहले आज अपन इसके बारे में कुछ जनरल चीजें डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद अपन अगली क्लास, अगला जो ये अपना मेजर टॉपिक है उसके बारे में, नस्लों के बारे में स्टार्ट करेंगे। मैम कल क्लास क्यों नहीं हुई? कल क्लास नहीं हुई थी बच्चों, कल मैंने भी एक दिन की छुट्टी मार ली थी। आज अपन जो है वो पूरे जोश के साथ कल की क्लास का सारा काम जो है वो आज ही कर लेंगे। चलिए अपन स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। सबसे पहले अपन बात करते हैं साइंटिफिक नेम की। वैज्ञानिक नाम होता है वो क्या होता है भैंस का। तो भैंस के वैज्ञानिक नाम से बात करें अपन, सबसे पहला भैंस का वैज्ञानिक नाम है वो क्या है, तो देखिए ब्राइटनेस कम शायद दिखाई नहीं दे रहा आप लोगों को, थोड़ा सा ब्राइटनेस कम कर दो भाई।
हेलो हाय हेमलता, अशोक, देवजाट। करनाल के अनुसार गाय की कितनी नस्लें हैं? हाँ, जो मैंने आपको बताया NBAGR, जो राष्ट्रीय पशु आनुवंशिकी संसाधन ब्यूरो करनाल हरियाणा है, उसके अनुसार गाय की 50 नस्लें हैं। उनको अपडेट कर लेना सब बच्चे आप। चलिए अब अपन बात करते हैं। देखिए वैज्ञानिक नाम है वो क्या है भैंस का? भैंस का वैज्ञानिक नाम है वो आता है बुबेलिस बुबेलिस। भैंस का वैज्ञानिक नाम है बुबेलिस बुबेलिस। सबसे पहला अपन किसी भी चीज के बारे में पढ़ रहे हैं तो उसके बारे में अपने को बेसिक जानकारी होनी चाहिए। कोई भी फ्रूट पढ़ते हैं, कोई भी क्रॉप पढ़ते हैं तो उसके बारे में अपने को उसका सबसे पहले साइंटिफिक नाम पता होना चाहिए। वैसे ही जब अपन ने गाय की नस्लें पढ़ी थी, गाय का वैज्ञानिक नाम सब अपन ने पढ़ा था, क्या था? गाय का वैज्ञानिक नाम था बॉस इंडिकस और बॉस टॉर्सस, देसी और विदेशी दोनों का। अब सेकंड अपन पढ़ रहे हैं भैंस की नस्लें। भैंस का वैज्ञानिक नाम आता है बुबेलिस बुबेलिस। नेक्स्ट बात करते हैं इसका क्रोमोसोम नंबर है, गुणसूत्र संख्या है वो कितने पाई जाती है। भैंस में गुणसूत्र संख्या है वो 50 होती है। भैंस दो तरह की होती है, एक तो 50 होते हैं, एक में 48 पाए जाते हैं। दूसरा अपन देखें इसका कुल क्या होता है। कुल है वो इसका बोविडी होता है। कुल के बारे में मैं पहले ही बता चुकी हूँ आपको, गाय, भैंस, भेड़ और बकरी, चारों पशुओं का कुल क्या होता है? बोविडी होता है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके बारे में, अगला जो इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहला इसके बारे में देखें कि इसकी जो है वो कितनी नस्लें मान्यता प्राप्त है भारत के अंदर। तो भारत में इसकी जो है वो 17 नस्लें हैं वो मान्यता प्राप्त है, 17 रजिस्टर्ड ब्रीड हैं, 17 नस्लें हैं वो मान्यता प्राप्त हैं। और मान्यता कौन प्रदान करता है सभी नस्लों को भारत के अंदर? NBAGR करता है। NBAGR संस्था जिसकी फुल फॉर्म है National Bureau of Animal Genetic Resources, Karnal Haryana के द्वारा ये क्या की जाती है, रजिस्टर्ड की जाती है कि भारत में हर साल अपडेट होती है कि कितनी कितनी नस्लें हैं, किस पशु की पाई जाती हैं। तो ये अपडेशन के साथ अपन देखें 17 नस्लें भारत में पाई जाती हैं और गाय की 50 नस्लें हैं। उसके बाद अपन बात करते हैं भैंस के बारे में कुछ जनरल चीजें। जनरल चीजें जैसे कि भैंस को क्या नाम दिया गया है। भैंस जो होती है वो ब्लैक कलर की होती है, अधिकतर कैसी होती है? ब्लैक होती है। कभी व्हाइट भैंस देखी है क्या आपने? नहीं देखी है। तो ब्लैक कलर होने के कारण मोस्टली उसे क्या कहा जाता है? ब्लैक डायमंड कहा जाता है। भैंस को क्या कहा जाता है? ब्लैक डायमंड के नाम से भी जाना जाता है। अब कहोगे कि मैम इसका मतलब गाय को अपन व्हाइट डायमंड कह देंगे? नहीं कहेंगे, गाय को किसी अदर नाम से नहीं जाना जाता है। भैंस के बारे में अपन बात करते हैं, इसको ब्लैक डायमंड कहते हैं। गाय को अलग अलग देशों में अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे अपन ने देखा था यूरोपियन कंट्रीज हैं, वहां पर उसे जेबू गाय कहा जाता है। इसी के अलावा अमेरिका में जो गाय है उसको टी कप काउ के नाम से जाना जाता है। स्क्रीन दिखाई नहीं दे रहा है क्या बच्चों आप लोगों को?
<clears throat> बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। शमाराम बोल रहे गंगानगर से, वेरी गुड, बहुत अच्छे, वेरी गुड इवनिंग। अन्नू सिहाग, जय भटनेर, राजू राम। देखिए अब अपन बात करते हैं। हाँ अरे बिल्कुल सही थी मैं, कुछ नहीं हुआ था, मैं आपकी क्लास लेने के लिए आज आ गई हूँ। हाँ अब देखिए इसके अंदर नेक्स्ट अपन बात करते हैं, इसको ब्लैक डायमंड के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इसमें और क्या क्रियाएं होती है, तो भैंस जो होती है वो जल में तैरती है। क्या करती है भैंस? एक तो जल में तैरती है, जल में तैरना, भैंस का जल में तैरना, और क्या करती है, कीचड़ में लेटती है। तो भैंस का जल में तैरना और कीचड़ में लेटना है, उसकी क्रिया को क्या कहा जाता है? तो उसकी क्रिया को क्या कहते हैं? वेलोइंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वेलोइंग कहा जाता है। वेलो का मतलब होता है तैरना, और वेलो से ही नाम आया है वेलोइंग। क्या कहा जाता है उसको? वेलोइंग के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अपन बात करते हैं नेक्स्ट, अपन आगे जब भैंसों के प्रकार देखेंगे तो उसके अंदर आएगा कि जल में तैरती कैसे है, कीचड़ में कैसे लेटती है। मैं आपको विद फोटो दिखाऊंगी कि कैसे दिखाई देती है, किस तरीके से तैरती है। अभी अपन सिर्फ नाम नाम देख रहे हैं। चलिए देखिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं भैंस के बारे में। अदर पॉइंट, अदर पॉइंट क्या होता है, जैसे इसी से मिलता जुलता नाम है, थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। जब मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व कराए थे तो उस टाइम बताया था कि मैंने भैंस की आवाज को क्या कहा जाता है, गाय और भैंस की आवाज को क्या कहते हैं, बताइए आप लोग, गाय और भैंस की आवाज क्या कहलाती है। जब मैंने क्वेश्चन सॉल्व कराए थे तो उस टाइम पूरा डिटेल में मैंने आपको बताया था गाय और भैंस की आवाज क्या कहलाती है, भेड़ और बकरी की आवाज है उसको क्या कहा जाता है। हिंदी में ही बता दो, चलो इंग्लिश में नहीं पता है तो आपको। चलिए अपन देखते हैं अब। हाँ अब अपन बात करते हैं भैंस की जो है वो आवाज को क्या कहा जाता है। तो भैंस की आवाज है या फिर गाय और भैंस दोनों की आवाज है वो क्या कहलाती है, रंभाना कहलाती है। हिंदी में तो उसको रंभाना ही कहते हैं, लेकिन उसको जो है वो इंग्लिश में कुछ अलग से नाम दिया गया है, जिसे क्या नाम दिया गया है, बेलोइंग नाम दिया गया है। क्या कहते हैं इंग्लिश में इसे? बेलोइंग कहते हैं। इसी से मिलता जुलता वर्ड है, इसीलिए मैंने आपको दोनों वर्ड एक साथ बता दिए हैं ताकि आप किसी भी तरीके से कंफ्यूज नहीं हो। वेलोइंग और बेलोइंग में डिफरेंस आपको पता हो, किसको क्या कहा जाता है। तो भैंस की आवाज जो है वो या गाय की आवाज भी रंभाना या बेलोइंग कहलाती है। इसके बाद अपन देखते हैं नेक्स्ट इसके अंदर कि भैंसे जो है उनके प्रकार पढ़ते हैं। अपन प्रकार पढ़ने से पहले अपन देखते हैं कि इन पॉइंट्स को एक बार अपन रिवाइज कर लेते हैं। डेटा मैं आपको इसमें नहीं बता रही हूँ कि कितनी भैंसें कहाँ पर पाई जाती हैं, अपन एक साथ पूरे जो है वो पशु गणना के सारे डेटे एक साथ पढ़ेंगे। चलिए अब अपन बात करते हैं इसके अंदर, वापस एक बार रिपीट कर लेते हैं। वैज्ञानिक नाम बुबेलिस बुबेलिस, ब्लैक डायमंड इसको कहते हैं, गुणसूत्र संख्या 50 है।
कुल इसका बोविडी है। गाय, भैंस, भेड़, बकरी चारों पशु रोमंथी पशु हैं जिनका कुल क्या होता है? बोविडी होता है। मुर्गी का कुल क्या है? गेल चिड़ी होता है। इसके अलावा कैमल का कुल है वो कैमेलिडी है। सुअर का कुल है वो सुएडी है। घोड़े का कुल है वो इक्विडी है। तो इस तरीके से इनके कुलों के नाम आते हैं। अब बात करें कि भारत में कितनी नस्लें मान्यता प्राप्त हैं, तो 17 नस्लें मान्यता प्राप्त हैं। कौन इनको मान्यता प्रदान करता है, क्या क्या उनके नाम है, सारे मैं आपको आगे बताऊंगी, आगे आने वाले हैं। इसके अंदर मान्यता NBAGR Karnal Haryana के अनुसार दिया जाता है, जो कि ICR के अंडर आती है। ये संस्था किसके अंडर आती है? ICAR के अंदर आती है, उसी के अंडर में ये संस्था है। भैंस की जल में तैरने और कीचड़ में लेटने की क्रिया को क्या कहा जाता है? तो उसको वेलोइंग कहा जाता है। अब आप बात करते हैं कि गाय और भैंस की आवाज क्या कहलाती है। दोनों की आवाज को सेम ही कहा जाता है। रंभाना इसको हिंदी में कहते हैं, लेकिन इससे मिलता जुलता वर्ड है बेलोइंग भी नाम दिया गया है इसको इंग्लिश में। अब अपन बात करते हैं कि इसके जो आगे अपन देखते हैं कि भैंसों के प्रकार कितने होते हैं। तो भैंसें दो प्रकार की होती हैं, दो प्रकार की भैंसों के बारे में अपन पढ़ते हैं। तो सबसे पहला अपन बात करें कि भैंसों के दो प्रकार कौन कौन से होते हैं। पहली जो भैंसें होती है वो कौन सी होती है? अफ्रीकन भैंसें होती हैं। पहली भैंसें होती है अफ्रीकन भैंस, और जो दूसरी भैंस होती है वो आती है एशियन भैंस। दूसरी भैंसें हैं वो एशियन भैंसें होती हैं। अफ्रीकन भैंस है, इनके बारे में अपने को डिटेल में नहीं पढ़ना है। जबकि एशियन भैंसें होती हैं वो फिर से दो तरह की होती है। दो तरह की कौन कौन सी होती हैं? एक तो जंगली भैंसें होती हैं, जंगली भैंस होती है, और दूसरी होती है पालतू भैंस। दूसरी होती है पालतू भैंस। जंगली भैंसें होते हैं उन्हें जो है वो वाइल्ड कहा जाता है, और जो पालतू होती हैं वो डोमेस्टिक बफेलो कहलाती हैं। वाइल्ड बफेलो और डोमेस्टिक बफेलो। वाइल्ड बफेलो के बारे में अपन नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ अपन किसके बारे में पढ़ते हैं? पालतू के बारे में पढ़ते हैं। पालतू फिर से दो तरीके की होती है। अब कितने तरह की होती है? फिर से दो। तो एक तो आती है जलीय भैंस, एक आती है जलीय भैंस। जलीय भैंस है उन्हें वाटर बफेलो भी कहते हैं, या फिर इन्हें नदी भैंस भी कहा जा सकता है, या फिर इंग्लिश में इन्हें वाटर बफेलो कहते हैं। दूसरी आती है वो आती है कीचड़ भैंस, कीचड़ या दलदली भैंस भी कहा जाता है, कीचड़ या दलदली भैंस। इनको इंग्लिश में स्वैम्प बफेलो और मड बफेलो के नाम से जाना जाता है। तो ये अपने दो तरह की भैंसें आती हैं, दो तरह के प्रकार होते हैं इनके, अफ्रीकन और एशियन भैंसें। एशियन फिर से दो तरह की, जंगली और पालतू भैंसें, और जो पालतू भैंसें हैं वो दो तरह की, जलीय और कीचड़ भैंस। तो अपने भारत के अंदर जो है वो कौन सी भैंसें पाई जाती हैं? जलीय भैंस पाई जाती है। इंडिया में कौन सी पाई जाती हैं? जलीय भैंस पाई जाती हैं। लेकिन अपन दोनों के कैरेक्टर देखेंगे कि क्या क्या कैरेक्टर होते हैं। डिटेल के अंदर अपन जलीय भैंसों के बारे में ही बात करेंगे, क्योंकि पूरे वर्ल्ड के अंदर सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन के लिए, अधिक दूध उत्पादन के लिए कौन सी भैंसें पाली जाती है? भारतीय भैंसें ही पाली जाती हैं। जलीय भैंसों को भारतीय भैंस भी कहा जाता है, क्योंकि भारत में पाई जाती है, इस कारण इन्हें भारतीय भैंसें भी कहा जाता है। और बात करें अपन सबसे ज्यादा होने के साथ साथ, सबसे ज्यादा दूध उत्पादन भारतीय भैंसों का होने के साथ साथ इनकी उत्पत्ति स्थान भी कहाँ माना गया है? भारत ही माना गया है। तो एक पॉइंट और ऐड कर लें इसमें अपन कि भैंसों का जो उद्भव है वो कहाँ से माना जाता है? तो भैंसों का उद्भव है वो भारत से माना जाता है। कहाँ से मानते हैं? भारत में माना जाता है। ये पॉइंट हो गया आपने एक क्वेश्चन, ये जेट एग्जाम के अंदर पूछा गया क्वेश्चन भी है। भैंसों का उद्भव कहाँ से माना जाता है? भारत से माना जाता है, क्योंकि सबसे ज्यादा दूध उत्पादन वाली, मिल्क प्रोडक्शन वाली भैंसें हैं वो यहाँ पर ही पाई जाती हैं। अधिकतर जो पालतू भैंसें हैं वो भारत में पाई जाती हैं। अब अपन बात करते हैं एक एक नस्ल के बारे में, एक एक भैंस के बारे में कि ये दोनों तरह की भैंसें, इनकी क्या क्या कैरेक्टर होती हैं। तो सबसे पहली बात करते हैं जलीय भैंस के बारे में। सबसे पहले आती है जलीय भैंस, जिसे नदी भैंस या वाटर बफेलो या फिर भारतीय भैंस के नाम से भी जाना जाता है। इसके बारे में देखिए, मैंने कहा था आपको ये जल में तैरती है, तो इसी तरीके से जल में तैरती है, इसी के कारण इसे क्या कहा गया है? जलीय भैंस कहा गया है। अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो आपको जो है वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। अगर अच्छा लग रहा हो तो बच्चों जरूर करो, आपको कोई हर्ज नहीं होना चाहिए लाइक करने में, शेयर करने में। इससे मुझे भी थोड़ी एनर्जी मिलती है, मैं भी ज़्यादा जोश के साथ आपको पढ़ा सकती हूँ। सबसे ज़्यादा भैंस अलवर में पाई जाती है, बता रही हूँ बच्चों मैं आपको जो है वो डेटा सारे एक साथ आपको लास्ट में पढ़ाऊंगी तो ज़्यादा अच्छे से याद रहेंगे। इस तरीके से एक एक करके याद करोगे तो आप थोड़े कंफ्यूज हो जाओगे और इधर के उधर डेटा हो जाएंगे। तो एक साथ मैं आपको टेबल फॉर्म में बता दूंगी, आसानी से आप याद कर सकते हो, कहीं किसी भी तरीके से कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो बीच बीच में मैं आपको इस तरह की चीजें नहीं बता रही हूँ, जो चीज आपको याद करनी है वही बता रही हूँ। चलिए देखते हैं अब इसके अंदर अपन जलीय या नदी भैंस या वाटर बफेलो या रिवर बफेलो क्या होती है, क्या इनके अंदर दोनों में डिफरेंस पाया जाता है। सबसे पहला बात करते हैं अपन क्रोमोसोम नंबर से। क्रोमोसोम नंबर है, गुणसूत्र संख्या है, जलीय भैंस के अंदर कितनी पाई जाती है? 50 पाई जाती है। जबकि वो जो <coughs> जबकि जो दूसरी भैंस होती है कीचड़ भैंस, उसमें पाई जाती है 48। मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि जो भैंसें होती हैं उनके अंदर क्या पाया जाती है, दो तरह के गुणसूत्र पाए जाते हैं। मैम SST रीट में काम आएगा क्या? बिल्कुल आएगा, जरूर आएगा। आपके ये टॉपिक सिलेबस में है, जनरल बेसिक एनिमल हस्बेंड्री आपके कोर्स में है, उसके अंदर ये सारी चीजें हैं। और इनके अंदर जो मेजर मेजर पॉइंट है मैं आपको बताते हुए जाऊंगी कि ये सभी एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। रीट है, SSC है, इस तरह के सारे एग्जाम से रिलेटेड पॉइंट्स मैं आपको टिक कराते जाऊंगी। चलिए अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट। अगला देखिए इसके अंदर और क्या कैरेक्टर होती है। तो एक तो नाम से ही पता चल रहा है, जलीय भैंस है या नदी भैंस है, वाटर बफेलो है या रिवर बफेलो है। इसी के कारण जो है ये इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये कैसी कैसा पसंद करती है, जल में तैरना पसंद करती है। तो इसका दूसरा कैरेक्टर अपन देखें, जल में तैरना पसंद करती है, तो जल में तैरना पसंद करती है, तो ये इसका कैरेक्टर होगा। इसकी ये कैरेक्टर आपको फोटो में दिखाई भी दे रही होगी, ये कैरेक्टर फोटो में दिखाई भी दे रही होगी, जल में तैरती हुई दिखाई दे रही है आपको, इस तरीके से दिखाई दे रही है। अब अपन बात करते हैं, किसी की कोई पर्सनल क्वेश्चन हो तो आप जो है वो कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं। अभी क्लास में आप क्लास से रिलेटेड क्वेश्चन कीजिए बच्चों। हाँ, मेरा भी नाम लो, जीवेश कह रहे हैं मेरा भी नाम लो मैम, सबका लूंगी, बहुत एक एक करके जो है वो सबका नाम आता जाएगा। दीनदयाल, विजेंद्र, मीना का छोरा, बहुत अच्छे तरीके से आईडी बनाते हो आप तो, बहुत अच्छे अच्छे नाम से आईडी बना रखी है। अंकित सेन है, देव प्रकाश है, विजेंद्र है, बहुत अच्छा, अन्नू सिहाग। चलिए अब अपन बात करते हैं, नेक्स्ट आता है इसके अंदर और क्या इसकी स्पेशल कैरेक्टर होती है जिनके कारण इसे जाना जाता है। तो जल में तैरना पसंद करती है। जल में क्यों तैरती है? जब इसको ज्यादा गर्मी लगेगी तभी जल में तैरेगी, ज्यादा गर्मी लगेगी तो ये गर्मी के प्रति कैसी सहनशील हो गई, कम सहनशील हो गई। तो नेक्स्ट पॉइंट अपन याद रखें, कम गर्मी सहनशील, कम गर्मी सहनशील नस्ल, तो ये इसका कैरेक्टर हो गया, ये कम गर्मी सहनशील नस्ल होती है। इसके अलावा अपन बात करें इसके अंदर ये कम गर्मी सहनशील है, इसी कारण ये पानी में तैरती है, और शरीर भार अगर हल्का होगा तभी सॉरी शरीर भार जो है इसका भारी पाया जाता है। तो देखिए अपन इसी के कारण हैवी बॉडी होने के कारण ही जो है वो भारतीय भैंसें आपने देखी होगी कैसे दिखाई देती है, बिल्कुल जो है वो हष्ट-पुष्ट दिखाई देती है। अभी फोटो दिखाऊंगी मैं आपको सभी की। तो ये जो है वो भारी शरीर भार वाली होती है, भारी शरीर भार वाली होती है, शरीर भार इसका होता है, ज्यादा वजन इसका पाया जाता है, जबकि जो कीचड़ बफेलो होती हैं वो हल्की होती है। अगला अपन बात करें कि ये जो नस्ल है वो किस पर्पज से पाली जाती हैं, जलीय भैंसें हैं, इनका पालने का क्या पर्पस होता है। तो इसके अंदर देखिए इसका पर्पस होता है ये अधिक दूध उत्पादन हेतु पाली जाती हैं, अधिक दूध उत्पादन हेतु उपयोगी, दूध उत्पादन हेतु उपयोगी, ये इसकी बेसिक कैरेक्टर होती है, दूध उत्पादन हेतु उपयोगी। पूछा जाए अधिक दूध उत्पादन के लिए कौन सी भैंसें उपयोगी होती हैं, भारतीय भैंसें होती हैं या फिर जो है वो कीचड़ भैंसें होती हैं, तो कौन सी भैंसें पाई जाती है अधिक दूध उत्पादन के लिए, ये जलीय भैंसें हैं, वो इंपॉर्टेंट होती है। इसके बाद आप बात करते हैं मानुषी बेटा, उसमें कमेंट बॉक्स में आप डाल देना कि मुझे आपसे बात करनी है, तो मैं आपको जो है वो अपने नंबर सेंड कर दूंगी। किसी को कोई भी बात करनी हो तो ये नंबर दिए हुए हैं, एक बार उनसे कॉन्टेक्ट कर लेना। अगर आपको फिर भी क्लियर नहीं हो किसी चीज के बारे में तो उनसे आप लोग जो है वो मेरे नंबर ले सकते हैं। अब ये देखिए ये जलीय भैंसें हैं, तो इनके अंदर अधिक दूध उत्पादन के लिए इनको पाला जाता है। इसके बाद अपन देखते हैं कि ये पाई कहाँ कहाँ पर जाती हैं। तो सबसे मुख्य बात होती है ये भारतीय भैंसें हैं तो कहाँ पर पाई जाती है, एक तो भारत में पाई जाती है, दूसरा इसके अलावा कहाँ पाई जाती है तो भारत के अलावा ये पाकिस्तान में भी पाई जाती है। इसके अलावा जो है वो मध्य पूर्वी एशियाई देश है, मध्य पूर्वी एशियाई देश हैं। मध्य पूर्वी एशियाई देशों के अंदर जो है जैसे यूनान है, इटली है, ये देश आते हैं। मध्य पूर्वी एशियाई देश हैं जिनके अंदर यूनान है, इटली है, कजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, इस तरह से किस्तान किस्तान वाले जो देश आते हैं वो सारे जो है वो मध्य पूर्वी एशियाई देशों में आते हैं। इसी के साथ में अपन देखते हैं, सॉरी मध्य पूर्वी एशियाई देश है उसके अंदर आपके सिर्फ यूनान और इटली आता है। जो उज्बेकिस्तान है, कजाकिस्तान है, वो सोवियत संघ में आते हैं। सॉरी मेरे से थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है, सही कर लेना उसको। सोवियत संघ के अंदर भी ये पाई जाती हैं। तो इस मध्य पूर्वी एशियाई देशों के अंदर तो आपके यूनान और इटली आते हैं, यूनान और इटली आते हैं। जो दूसरे देश आते हैं सोवियत संघ, इसके अंदर सोवियत संघ का एक जो है वो पूरा ग्रुप बना हुआ है, जिसके अंदर आपके मुख्य रूप से अपन कुछ देशों के नाम देखें तो रूस है, कजाकिस्तान है, इसके अलावा उज्बेकिस्तान है, लताविया है, उज्बेकिस्तान है, इसके अलावा लताविया है। तो इस तरह के देश हैं वो इसके अंदर आते हैं, वहां पर भी ये मुख्य रूप से पाई जाती है। लेकिन इन सभी के अंदर की अपन बात करें, इन सभी देशों के अंदर से सबसे ज्यादा दूध उत्पादन वाली भैंसें हैं वो कहाँ पर पाई जाती है? इंडिया में पाई जाती है। इसी के कारण इसका उत्पत्ति स्थान भी इंडिया ही माना जाता है और बेस्ट ब्रीड भी कहाँ की होती है? इंडिया की ही होती हैं। तो ये कैरेक्टर हैं, जनरल कैरेक्टर हैं, कहाँ पाई जाती है, कितना क्रोमोसोम नंबर होता है, सारी चीजें इसमें आपको दिखाई दे रही हैं। इतना आपको इसमें याद रखना है। सारी बेसिक चीजें, सारी की सारी चीजें मैं आपको दिखा जो है बता रही हूँ पॉइंट टू पॉइंट। कहीं से भी आपको अदर तरीके से जो है वो पढ़ने की जरूरत नहीं है, किसी भी तरीके से कंफ्यूज नहीं होना है। अब अपन बात करते हैं, नोट्स मिल जाएंगे रोज जो है वो आपको नोट पीडीएफ अपलोड हो जाती है बच्चों, पीडीएफ है वो टेलीग्राम पे अपलोड हो जाती है, तो आप चेक कर लीजिए, चेक कर लीजिए। हाँ, अब आप बात करते हैं दूसरी जो नस्ल आती है दलदली या कीचड़ भैंस, जिन्हें स्वैम्प बफेलो और मड बफेलो के नाम से जाना जाता है। स्वैम्प होता है वो तो जो है वो कीचड़ होता है, और मड होता है वो, सॉरी मड है कीचड़ को कहते हैं, और स्वैम्प है वो दलदल को कहा जाता है। तो इस तरीके से ये दलदल में या कीचड़ में लेटना पसंद करती है, जो आपको इस तरीके से दिखाई दे रही है। आपको ऐसे जो ये भैंसें हैं वो कीचड़ में लेटती हैं, इसी के कारण इन्हें दलदली या कीचड़ भैंस के नाम से जाना जाता है। जैसे अपन ने उसकी कैरेक्टर देखी जलीय भैंस की, सेम टू सेम जो है इसकी कैरेक्टर के बारे में अपन साथ का साथ पढ़ते जाते हैं। तो सबसे पहली चीज आती है क्रोमोसोम नंबर। क्रोमोसोम नंबर है कीचड़ जलदली जो जलीय भैंस है उसके अंदर 50 पाए जा रहे थे, जबकि इसके अंदर 48 पाए जा रहे हैं। अब अपने को मान लो किसी भी नस्ल का नाम नहीं दिया जाए, पूछा जाए कि भैंस में गुणसूत्रों की संख्या कितनी पाई जाती है, तो कितना करोगे आप लोग?
कितना करके आओगे, आपको कितना आंसर करना है, 50 ही आंसर करना है, क्योंकि अगर वो पूछ रहा है एग्जाम तो अपन इंडिया में ही रह रहे हैं, इंडिया लेवल के ही सारे एग्जाम दे रहे हैं, तो अपने को क्या करके आना है, अपने को मान के चलना है कि वो अपने को भारतीय भैंस का ही पूछ रहा है। अगर स्पेशली स्वयं बफेलो नाम नहीं दिया है तो आपको क्या करना है, 2N है वो 50 ही करना है। अगर नाम दे के पूछा जाए तो 48 करना है। नेक्स्ट बात करें इसके अंदर और क्या कैरेक्टर होती है, तो ये क्या करती है, क्यों कीचड़ में तैरती है, जो है वो पहले वाली तो पानी में लेट रही थी क्योंकि उसको ज्यादा गर्मी लगती है, तो वो कम गर्मी सहनशील थी, लेकिन ये अधिक गर्मी सहनशील होती है। तो दूसरा पॉइंट याद रखें इसके बारे में, अधिक गर्मी सहनशील है। इसी के साथ में अपन देखें कि ये कीचड़ में अगर ज्यादा भारी होगी तो क्या कर जाएगी, डूब जाएगी। तो इसके लिए अपन देखें कि ये कैसे शरीर भार वाली होती है, हल्के शरीर भार वाली पाई जाती है, हल्के शरीर भार वाली। इसके बाद अपन देखें इसका काम क्या होता है, तो क्या का पर्पज से ये पाली जाती है, तो इस नस्ल को मुख्यतः मांस उत्पादन और कृषि कार्य के लिए पाला जाता है। मांस उत्पादन व कृषि कार्य हेतु उपयोगी होती है, मांस उत्पादन व कृषि कार्य हेतु उपयोगी मानी जाती है। ये अपने हो गई स्वयं बफेलो के बारे में कुछ बेसिक जानकारी। इसके बाद अपन देखें कि ये पाई कहाँ जाती है और इसके अलावा इसके अंदर और क्या बेसिक चीजें अपने छूट गई है। जैसे अपन ने देखा कि ये जल में तैरना पसंद करती है, वो क्या करती है, कीचड़ में लेटना पसंद करती है। तो इसके बारे में अपन बात करें कि कीचड़ में लेटना पसंद करती है, कीचड़ में लेटना पसंद करती है, तैर तो सकती नहीं है तो कीचड़ में लेटना पसंद करती है, जो आपको इसकी कैरेक्टर दिखाई ही दे रही है। इस तरीके से इसकी कैरेक्टर होती है। अब बात करें कि पाई कहाँ जाती है, तो ये जो नस्ल है वो गर्म प्रदेश है, जैसे मलेशिया है, म्यांमार है, मलेशिया है, म्यांमार है, थाईलैंड है, फिलीपींस है, इंडोनेशिया है, चाइना है, वहां पर ये मुख्य रूप से पाई जाती है। फिलीपींस है, चाइना है और इंडोनेशिया है, इन जगह पर जो है वो मुख्य रूप से ये पाई जाती है। इंडोनेशिया यहाँ पर मुख्य रूप से पाई जाती है, इन जगहों पर पाई जाती है। तो आपसे पूछा जाए कि स्वयं बफेलो या जो अदर कंट्री की बफेलो है, विदेशी नस्लें जिनके बारे में पूछा जाए तो वो कौन कौन सी होती हैं, इनकी जगहों के नाम से हैं। मलेशिया है तो मलेशियन भैंस है, जो म्यांमार है तो म्यांमार भैंस है। इसी की जैसे देखें अपन फिलीपींस है तो फिलोपियन जो है वो भैंस का नाम है। इसी तरीके से इंडोनेशिया है तो इंडोनेशियन भैंस है। इसी तरीके से इसके अंदर इनके नाम है इन भैंसों के, लेकिन इनके बारे में अपने को ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करना है। अपन इनकी यही चीजें जानकर जो है वो अपने को इतनी ही सफिशिएंट है, इतना अपने को याद रखना है जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
जय माता दी, भेरूलाल कह रहे हैं जय माता दी, बहुत अच्छा, जय माता दी। माता जी की कृपा आप सब लोगों पर बनी रहे, साथ ही साथ हम पे भी बनी रहे, ताकि आप लोगों को पढ़ा सके अच्छे से। अब बात करते हैं अपन जो भारतीय भैंसों के बारे में अपन पढ़ते हैं, जो कीचड़ भैंस है, स्वैम्प बफेलो है, मड बफेलो है, उनके बारे में अपने को ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करना है, वो अपने कोर्स में नहीं आती है। अपन सिर्फ किन के बारे में बात करेंगे, भारतीय नस्लों के बारे में, वाटर बफेलो के बारे में डिस्कस करेंगे। कौन कौन सी नस्लें हैं, कैसे इनको वर्गीकृत किया गया है। तो इनको 5 पार्ट में डिवाइड किया गया है। 5 पार्ट में कौन कौन से पार्ट आते हैं, कैसे कैसे इनको इंडिया के अंदर अलग अलग रीजन में इनको कैटेगराइज किया गया है, उसके बारे में अपन देख लेते हैं। तो देखिए इनको जो है वो 5 पार्ट में डिवाइड किया गया है। तो सबसे पहला आता है ऊपर ही ऊपर अपना कौन सा भारत आता है, उत्तर भारत आता है। तो कौन सी नस्लें हो गई, उत्तर भारतीय नस्लें हो गई। नीचे नीचे अपना कौन सा भारत आता है, तो 5वें नंबर पे अपन देख लेते हैं दक्षिण भारत आता है। कैसा भारत आता है, दक्षिण भारतीय नस्लें हो गई। दक्षिण भारत आने के कारण दक्षिण भारतीय नस्लें। फिर अपन बात करें बीच में कौन सा आता है, तो सेंट्रल में कौन सा आ गया, मध्य भारत आ गया, तो मध्य भारतीय नस्लें हो गई। सेंट्रल में आ गया मध्य भारत, तो मध्य भारतीय नस्लें हो गई। अब इसके अलावा दो कैटेगराइजेशन और बचते हैं, वो किस आधार पर दिए गए हैं, तो अलग अलग उनके स्टेट के अकॉर्डिंग दिए गए हैं। तो दूसरी अपन बात करें तो दूसरी आती है यूपी की नस्लें। यूपी में आने वाली वो नस्लें हैं, वो यूपी की नस्लें हो गई। इसी के साथ में अपन बात करें गुजरात की नस्लें, तो इस तरीके से 5 भागों में क्लासिफाइड किया गया है। भैंस की अपन ने नस्लें देखी 17 में से कुछ नस्लें जो है वो इस तरीके से कैटेगराइज किए गए हैं। जो इंपॉर्टेंट ब्रीड हैं, इंडियन ब्रीड्स के बारे में अपन पढ़ रहे हैं, जो इंपॉर्टेंट ब्रीड है उनके कुछ के मैं आपको नाम लिखा देती हूँ विद फोटो, आपको सारी तरीके की जो ब्रीड्स हैं उनके दिखा देती हूँ ताकि अपन इनको आसानी से याद कर सकते हैं। अच्छे अच्छे नाम हैं, ज्यादा बफेलो है नहीं तो इनके लिए ज्यादा ट्रिक की आवश्यकता नहीं होगी, फिर भी कहीं जरूरत पड़ेगी तो अपन देख लेंगे। अब अपन बात करते हैं इसके अंदर उत्तर भारतीय नस्ल है, उसमें कौन कौन सी नस्लें आती हैं। तो फर्स्ट बात करें, इसमें दो तरह की ब्रीड आती है, एक का तो नाम आता है मुर्रा, दूसरी का नाम आता है नीली रावी। दोनों ही नस्लें हैं वो उत्तर भारत में पंजाब से आती है, जिनका ओरिजिन प्लेस क्या है, पंजाब आता है। दोनों ही नस्लों का ओरिजिन प्लेस पंजाब है। तो देखो अपने को दो चीजें यहाँ पर याद हो रही है। एग्जाम में सीधा सीधा इस कैटेगराइजेशन से क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से उत्तर भारतीय सर्वाधिक दूध उत्पादक नस्ल कौन सी है, निम्न में से मध्य भारतीय नस्ल कौन सी नहीं है, निम्न में से दक्षिण भारतीय नस्ल का एग्जाम्पल है, निम्न में से गुजरात की नस्ल कौन सी नहीं है, कौन सी है। ऐसा क्वेश्चन है वो कैटेगराइजेशन से जरूर पूछा जाता है, तो आपको इनके बारे में याद रखना है। अब अपन देखते हैं इनकी जो ब्रीड्स हैं उनके नाम देखें तो यूपी की नस्ल है उसके अंदर आती है एक नस्ल आती है भदावरी, यूपी की नस्ल है उसमें आती है भदावरी। नेक्स्ट अपन बात करें गुजरात की नस्लें, गुजरात की नस्लों में कौन कौन सी नस्लें आती हैं, तो देखिए इसमें जगह के नाम से ही है उनके जो उसके नस्लें हैं उनके, तो सूरत से वहां की नस्ल है सूरती। लेकिन याद रखना इसका ओरिजिन प्लेस सूरती नहीं है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसका ओरिजिन प्लेस जो एग्जाम में पूछा जाता है, डिटेल में जब आएगा तो बताऊंगी मैं आपको। अगला अपन बात करते हैं, बायोलॉजी की क्लास चलती है बच्चों, इससे मेरे से जस्ट पहले बायोलॉजी की क्लास ही चल रही थी जो 6:15 से आपकी स्टार्ट हुई थी। हाँ, अब अपन बात करें इसके अंदर दूसरी और कौन सी नस्लें आती हैं, तो इसके अंदर मेहसाना नाम से एक जगह है, वहां पर देखो वाटर पार्क है, सबसे बड़ा वाटर पार्क है वो मेहसाना में है, तो मेहसाना से याद रखना है, वहां पर मेहसाना नाम की नस्ल आती है। इसी से जाफराबाद नाम से वहां जगह है, जाफराबाद के गिर जंगल है, वहां से वहां की नस्ल का नाम है जाफराबादी। काठियावाड़ में इसका उत्पत्ति स्थान माना जाता है। और काठियावाड़ में गाय की कौन सी नस्ल का उत्पत्ति स्थान माना जाता है? गाय की गिर नस्ल है, उसका उत्पत्ति स्थान काठियावाड़ माना जाता है। आगे आगे देखते जाओ, इसके अंदर दूध उत्पादन भी आएगा, वसा भी आएगी, देखते जाइए आप, अभी स्टार्टिंग ही की है अपन ने। चलिए अब अपन बात करते हैं इसके अंदर अदर और कौन सी ब्रीड आती है, तो नेक्स्ट ब्रीड आती है कुंडी। कुंडी का जो दूसरा नाम है उसे बन्नी के नाम से भी जाना जाता है, कुंडी या बन्नी के नाम से इसे जानते हैं। ये नस्ल भी गुजरात के अंदर आती है। नेक्स्ट अपन बात करें अगली नस्लें, उनके अंदर और कौन कौन सी नस्लें आती हैं मध्य भारतीय नस्लों में, तो उसमें आती है नागपुरी। नागपुरी नस्ल है, इसे इलिचपुरी कहा जाता है। नागपुरी का दूसरा नाम है इलिचपुरी के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये नागपुर महाराष्ट्र की नस्ल है। इसी के साथ में नेक्स्ट नस्ल का अपन देखें तो ये आती है पंधारपुरी। नेक्स्ट नस्ल आती है पंधारपुरी आती है। इसके अलावा ये भी जो है वो पंधारपुरी नस्ल भी महाराष्ट्र की है। नेक्स्ट आती है मराठवाड़ी, अगली आती है मराठवाड़ी, ये भी महाराष्ट्र की नस्ल है। अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट अदर ब्रीड्स के बारे में देखें तो उसके अंदर आती है काला हंडी और चिलिका। ये दोनों नस्लें हैं वो उड़ीसा की हैं। काला हंडी है मध्य भारत में ही, काला हंडी और जो है वो चिलिका, ये दोनों नस्लें हैं, है मध्य भारत की, लेकिन कहाँ पर आती है, इनका ओरिजिन प्लेस है वो उड़ीसा में माना जाता है। तो ये अपने आ गई मध्य भारतीय नस्लों में। उत्तर भारत नहीं है बच्चों भैरूलाल, उसको अपडेट कर लेना थोड़ा सा आप। ये गुजरात की नस्ल है कुंडी, शायद मैंने पहले कहीं बताया होगा, आपने पढ़ा होगा, तो थोड़ा सा उसको अपडेट कर लेना। ये गुजरात की नस्ल है। अब अपन बात करते हैं दक्षिण भारतीय नस्लों के बारे में। दक्षिण भारतीय नस्लों में कौन कौन सी नस्लें आती हैं, तो दक्षिण भारत के अंदर जो नस्ल आती है उसका नाम आता है टोडा। टोडा नाम है, वहां पर एक आदिवासी जाति पाई जाती है, एक ट्राइबल कास्ट पाई जाती है जिसका नाम टोडा है, उसी के नाम से इसका नाम क्या रखा गया है, टोडा रखा गया है। तो ये जो नस्ल है वो दक्षिण भारत में आती है। इसके अलावा अपन अदर ब्रीड्स के और नाम देखें, 17 नहीं हुई है अपनी, तो अदर ब्रीड्स के अंदर जैसे नाम आते हैं, अदर के अंदर जो 17 में ही आती हैं उसके अंदर कुछ जो नस्लें हैं वो छत्तीसगढ़ से आती है, इसके अलावा असम मणिपुर से आती है, पंजाब और हिमाचल प्रदेश दोनों जगह उसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है। तो इस तरह की कुछ नस्लें हैं, तो उनके नाम भी लिख लीजिए। जैसे एक नस्ल आती है ल्यूट, ये ल्यूट नस्ल है वो स्वैम्प बफेलो है, इसको भी इसी में रजिस्टर्ड भारतीय नस्ल के अंदर इसको माना जाता है, लेकिन है ये स्वैम्प बफेलो, लेकिन रजिस्टर्ड ब्रीड में आती है, इंडिया की रजिस्टर्ड ब्रीड आती है। इसके बाद में अपन देखें नेक्स्ट आती है बरगुर। बरगुर है वो नस्ल के बारे में अपन पहले पढ़ चुके हैं। गाय की भी एक नस्ल है बरगुर, लेकिन भैंस की भी नस्ल है। किसकी है? भैंस की भी नस्ल है ये। इसके अलावा अपन बात करें इसके अंदर एक आती है छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ में पाई जाती है, ये आसाम की ब्रीड है। ये छत्तीसगढ़ी नस्ल है, वो छत्तीसगढ़ में इसका उत्पत्ति स्थान है, उसी से इसका नाम रख दिया छत्तीसगढ़ी। इसके साथ में अपन अदर देखें एक और ब्रीड आती है जिसका नाम आता है गोजरी। ये गोजरी जो नस्ल है वो पंजाब और हिमाचल प्रदेश दोनों जगह पर इसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है, यहाँ पर ये मुख्य रूप से पाई जाती है। तो ये अपनी टोटल ब्रीड्स हो गई है। देखिए दो ऊपर वाली ब्रीड है, थर्ड ये यूपी की है, 3 ये 4 5 6 7 8 है, 9 10 11 12 13 14 15 16 17, टोटल 17 ब्रीड है। वो किसकी ब्रीड है? अपने भैंस की रजिस्टर्ड ब्रीड है। सभी 17 नस्लों के नाम मैंने आपको बता दिए हैं, अच्छे से आपको याद रख लेना है। बता रही हूँ, फिर से बता रही हूँ, एग्जाम का लेवल थोड़ा सा बढ़ गया है, इसके लिए बच्चों अपने को नाम सभी के याद रखने होंगे। भले ही पूरा डिटेल में अपने सिलेबस में नहीं है, लेकिन नाम नाम सबके याद होने चाहिए। तो इस तरीके से आपको याद रखने हैं। अच्छे अच्छे नाम है, ज्यादा कोई विशेष नाम भी नहीं है। कुछ नस्लें जो हैं जैसे कैसे याद रख सकते हैं, जैसे सबसे ज्यादा दूध उत्पादन वाली मुर्रा है तो उसको तो याद रखना ही है। सबसे ज्यादा फैट परसेंटेज वाली भदावरी है तो वो ऐसे याद रह जाएगी। इसी के अलावा ये जो सारी नस्लें हैं इनके उत्पत्ति स्थान, जैसे उनके गुजरात में जगह है, डिस्ट्रिक्ट के नाम है, उन्हीं के नाम से इनके नाम है, तो आसानी से याद रह जाएंगे, कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है। इसके अलावा ये जो अदर नेम दिखाई दे रहे हैं मध्य भारत और ये जो दक्षिण भारत के, ये कुछ स्पेशल तरह के नाम है। ऐसा नहीं होता किसी का कोई अच्छे अलग तरीके का नाम होता है तो अपने को जल्दी याद होता है। तो वैसे ही ये नस्लें हैं, इलिचपुरी, पंधारपुरी, मराठवाड़ी, काला अंडी, चिलिका, इस तरह की नस्लें हैं। अभी मैं फोटो दिखाऊंगी तो बहुत अच्छे तरीके से आपको ये याद हो जाएंगी, तो आपको मिस नहीं करना है, लगातार कंटिन्यू क्लास लेना है, साथ ही साथ ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर करना है ताकि अच्छे से आप इनको रट सको। रटना ही है ये और कुछ नहीं है, आसानी से इनके नाम नाम रटने हैं, कैरेक्टर तो आप इनको देखकर ही पहचान जाओगे। चलिए, अभिषेक कह रहे हैं सभी लोग अपने घर पर रहें, बिल्कुल जरूरी है, सभी लोग अपने घर पे रहें, कहीं बाहर नहीं निकलें, स्टे होम स्टे सेफ ही कहना चाहूंगी मैं आप लोगों को। ज्यादा से ज्यादा आप जो है वो अपने जो काम है वो घर से ही निपटा सकते हैं। अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट, सभी जो ब्रीड हैं उनको, जो इनमें से जो अपने कोर्स में है, जो अपने सिलेबस में है, लगभग 6 ही ब्रीड हैं जो अपने कोर्स में है 17 में से, उन 6 के बारे में अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कौन सी नस्ल है, उसका क्या पर्पस होता है, क्या काम होता है, क्या इनका ओरिजिन प्लेस है, कहाँ पर इसका जो है वितरण स्थान है, सारी चीजें अपन एक एक करके डिस्कस करेंगे। चलिए अब अपन बात करते हैं इसके बारे में। पहली जो नस्ल आती है वो आती है मुर्रा। मुर्रा नस्ल है, इसके बारे में बता दूं सबसे ज्यादा फेमस ब्रीड है।
सबसे ज्यादा फेमस ब्रीड है। ये कहाँ कहाँ पर पाई जाती है, क्या इसका ओरिजिन प्लेस है, इसके अलावा क्या इसका जो है वो वितरण स्थान है, क्या कैरेक्टर्स है, क्या इसके अंदर जो है इसकी दूध उत्पादन पाया जाता है। तो देखिए सबसे पहले अपन बात करें गाय की नस्लों में, जैसे अपन ने देखा था इनके अदर नेम भी थे, जगह के नाम के आधार पर रखे गए थे, लेकिन बफेलो के अंदर कुछ ही ब्रीड्स हैं जिनके निकनेम दिए गए हैं उनके जगह के अकॉर्डिंग, वो अपन देख लेंगे। तो साथ का साथ ही अपन पढ़ते जाएंगे, अलग से कैरेक्टर नहीं देखेंगे। तो सबसे पहला अपन बात करते हैं इसका ओरिजिन प्लेस है वो क्या है, उत्पत्ति स्थान क्या माना जाता है। तो ये किस जगह की नस्ल है, अपने को अगर कैटेगराइजेशन याद हो गया तो अपने को कोई भी अलग चीज याद रखने की जरूरत ही नहीं है, ओरिजिन प्लेस तक तो अपने को जाने की जरूरत ही नहीं है। बताया मैंने उत्तर भारतीय दोनों नस्लों का ओरिजिन प्लेस कहाँ है, पंजाब में माना जाता है। तो ये नस्ल है वो पंजाब और हरियाणा में पाई जाती है। कहाँ? पंजाब और हरियाणा में इसका उत्पत्ति स्थान माना जाता है। अब वितरण स्थान की बात करें, इसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ पर है, तो डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ पर, इसके आसपास के एरिया ही होगा। तो आसपास का एरिया पंजाब और हरियाणा के टच करता हुआ क्या क्या है, तो देखिए सबसे पहला तो दिल्ली टच करता है, तो दिल्ली के अंदर पाई जाती है। इसके अलावा जो है वो उत्तरी राजस्थान टच करता है, तो उत्तरी राजस्थान के अंदर पाई जाती है। इसके अलावा पश्चिमी यूपी टच करता है, तो पश्चिमी यूपी के अंदर इसका वितरण स्थान माना जाता है। तो ये इसकी जो है वो वितरण स्थान है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कैरेक्टर्स क्या होती है। तो कैरेक्टर्स के बारे में देखिए, इसकी सारी स्पेशल कैरेक्टर होती है, सभी विशेषताएं अच्छी इंपॉर्टेंट विशेषताएं होती हैं। सबसे पहला अपन बात करें इसको ओरिजिन प्लेस और इसके जगह जहां पर पाई जा रही है उसके अकॉर्डिंग उसको कुछ निकनाम दिया गया है। तो वितरण स्थान इसका दिल्ली में होने के कारण से दिल्ली बफेलो के नाम से भी जाना जाता है। तो क्या कहा जाता है इसको? दिल्ली बफेलो, दिल्ली बफेलो के नाम से प्रसिद्ध, दिल्ली बफेलो के नाम से प्रसिद्ध नस्ल। ये पहला कैरेक्टर हो गया। दिल्ली में वितरण स्थान होने के कारण से दिल्ली बफेलो के नाम से जाना जाता है। दूसरा अपन देखिए, रंग इसका आपको दिखाई दे रहा है बिल्कुल जेट ब्लैक कलर है, रंग गहरा काला है, इसी के कारण इसे क्या कहा जाता है, ब्लैक ब्यूटी के नाम से भी जाना जाता है। पूछा जाए ब्लैक ब्यूटी के नाम से फेमस ब्रीड कौन सी है, वैसे भैंस को ब्लैक डायमंड भी कहा जाता है, लेकिन सबसे ज्यादा काली कौन सी है, ब्लैक ब्यूटी। ये जो मुर्रा है वो सबसे ज्यादा काली होने के कारण इसे ब्लैक ब्यूटी के नाम से जाना जाता है। तो ब्लैक ब्यूटी के नाम से भी फेमस होती है। इसके अलावा अदर कैरेक्टर देखें तो रंग विशेषता से ही पता चल रहा है, नाम से ही रंग क्या होगा इसका, गहरा काला होगा, जेट ब्लैक कलर इस नस्ल का पाया जाता है। दूसरा अपन और कैरेक्टर क्या देखें तो इसको देखने पर दिखाई दे रहा है इसके सींगों का आकार दिखाई दे रहा है, जो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। इसके सींग कैसे होते हैं, बहुत अधिक कसकर मुड़े हुए, बहुत अधिक कसकर मुड़े हुए, अधिक कसकर मुड़े हुए, इसी के साथ में इस लाइन को कुछ ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सींग जलेबी आकार के, कैसा पूछा जा सकता है? अगर शेप पूछी जाए तो जलेबी आकार की होती है और अधिक कसकर मुड़े हुए भी इसकी कैरेक्टर है, उस नाम से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अधिक कसकर मुड़े हुए सींग किस नस्ल की इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, तो इस मुर्रा नस्ल की आती है। और इसके सींग कैसे दिखाई कैसे देते हैं, इस तरीके से मुड़े हुए होने के कारण ये जलेबी आकार के ये दिखाई देते हैं। तो जलेबी शेप के सींग है वो मुर्रा के होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं और क्या कैरेक्टर होती है, तो पूरे विश्व के अंदर सर्वाधिक दूध उत्पादन है। विश्व में सर्वाधिक दूध उत्पादन वाली ब्रीड है, सर्वाधिक दूध उत्पादन। ऐसा क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। विश्व की, वर्ल्ड की सबसे ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन वाली ब्रीड कौन सी है भैंस की, तो मुर्रा है। इस क्वेश्चन को इस वे में भी पूछा गया है। अब विश्व में तो सबसे ज्यादा है, लेकिन पाई कहां पर जा रही है, भारत में पाई जा रही है। तो ऐसा क्वेश्चन भी पूछा गया है कि भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादक नस्ल भी है, तो भारत में भी सर्वाधिक दूध उत्पादन होगा क्योंकि भारतीय नस्ल है, तो भारत में भी है। और भारत के अंदर भी कहाँ पाई जा रही है, उत्तर भारत में पाई जा रही है। तो पूछा जाए तो उत्तर भारत में भी सर्वाधिक दूध उत्पादक नस्ल है। इस तरीके से तीनों तरीकों से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। ये तीनों लाइन एग्जाम में पूछी गई है। विश्व में सर्वाधिक दूध उत्पादन वाली भैंस कौन सी है, भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादन वाली भैंस कौन सी है, और उत्तर भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादन वाली भैंस कौन सी है। तीनों तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है। इनमें से कोई एक पॉइंट जो है वो एग्जाम में पूछ ही लिया जाता है। बिल्कुल 100% ये आपके एग्जाम में छपने वाला है कि विश्व में या भारत में या उत्तर भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादक नस्ल कौन सी है। अब बात करें अपन इसका जो उत्पादन है वो कितना होता है, कितना इसका उत्पादन पाया जाता है, जिसके कारण अपन कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा प्रोडक्शन है। तो मिल्क प्रोडक्शन है इस नस्ल का 1500 से 2500 लीटर प्रति ब्यात पाया जाता है। 1500 से 2500 लीटर पर लैक्टेशन पीरियड होता है। फैट परसेंटेज ज्यादा कोई विशेष नहीं होती है, तो फिर भी अपन याद रखें एवरेज ही है। सभी अधिकतर नस्लें होंगी उनमें 7 से 8% के बीच में ही वसा पाई जाएगी। तो भैंस की नस्लों में तो सिर्फ एवरेज ही याद रखना है, 7 से 8 फैट पाई जाती है। सबसे ज्यादा किसमें पाई जाती है वो बता दूंगी मैं आपको। इसके अलावा यही याद रखना है। बाकी दूध के बारे में भी अपन देखेंगे, अधिकतर अलग अलग तरह की नस्लें हैं जिनका प्रोडक्शन है लगभग 1500 के आसपास जो है वो पाया जाता है। 1500 से 2000 है, किसी का 1500 से 1700 है, किसी का 1800 है, इतना ही प्रोडक्शन पाया जाता है। एवरेज की अपन बात करें तो 1500 के आसपास पाया जाता है। ये जो है वो सबसे ज्यादा प्रोडक्शन है, मिल्क प्रोडक्शन मुर्रा नस्ल का होता है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। इसके अलावा प्रोडक्शन भी पूछा जाता है। तो ये सारी चीजें इसके अंदर मुख्य रूप से पूछी जाती है, याद रखना है अपने को, इतना ये याद रखना है। पढ़ेगा टॉपिक से एक्सक्यूज करा दिया करिए। चलिए अब बात करते हैं। हमारे यहाँ 10 भैंस है मैम, बहुत अच्छा। कौन सी ब्रीड की है आपके यहाँ राजू गौड़? कौन सी ब्रीड की नस्लें, कौन सी नस्लों की भैंस है आप लोगों के यहाँ? कहाँ पर है जगह बताइए, और कौन सी नस्लें हैं बताइए।
भदावरी है क्या? राम राम, केमिस्ट्री की क्लास का टाइम बताओ भाइयों और बहनों, जरूर बताएंगे आपको, यूट्यूब पे नोटिफिकेशन मिल जाता होगा भाई। हाँ, अब बात करते हैं नेक्स्ट ब्रीड की। नेक्स्ट ब्रीड आती है भदावरी। भदावरी के बारे में अपन क्या याद रखते हैं, क्या इसकी स्पेशल कैरेक्टर होती है, कितना इसका जो है, कैसा इसका ओरिजिन प्लेस होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके ओरिजिन प्लेस की। ओरिजिन प्लेस आता है यूपी के आगरा जिले का भदावर क्षेत्र। यूपी के आगरा जिले का भदावर क्षेत्र, भदावर नाम से जगह है, जिले का भदावर क्षेत्र, भदावर नाम से जगह है यूपी के अंदर, उसी के नाम से इस नस्ल का नाम है भदावरी। सॉरी, जगह के नाम से ही इस नस्ल का नाम भदावरी रखा गया है। तो यूपी का आगरा डिस्ट्रिक्ट भी आ सकता है एग्जाम में, भदावर पर्टिकुलर जगह भी आ सकती है। इसका जो है वो वितरण स्थान कोई विशेष नहीं है, इसका वितरण स्थान ज्यादा नहीं है इसके अंदर। अब अपन बात करते हैं विशेषताओं की, सीधे ही डायरेक्ट विशेषताओं से बात करें क्या स्पेशल कैरेक्टर होती हैं। जैसे देखने पर इसको दिखाई दे रहा है, रंग थोड़ा डिफरेंट दिखाई दे रहा है आपको, इसका थोड़ा सा रेड रेड सा कलर दिखाई दे रहा है। सूर्य के जैसे जब से शाम को सूरज होता है तो शाम को 6 बजे जब दिन ढलने वाला होता है तो कैसा प्रकाश होता है, येलो कलर का नहीं होता है, ऑरेंज कलर का जो प्रकाश होता है, बिल्कुल थोड़ा सा रेडिश कलर का होता है। उसी तरह से जो है वो लालिमा लिए हुए ये दिखाई देता है कलर, तो अपन कह सकते हैं तो लालिमा लिए हुए कैसा कलर है, ये कॉपर कलर की भैंस है। तो रंग कैसा है, तांबा जैसा है, रंग तांबे जैसा, तांबे जैसा रंग है, या फिर तांबे को इंग्लिश में कहते हैं कॉपर कलर। तो कॉपर कलर की भैंस कौन सी है पूछी जाए तो भदावरी है, वो कॉपर कलर की। हमारे यहाँ मुर्रा भैंस है, वेरी गुड, बहुत अच्छा। मुर्रा भैंस से सबसे ज्यादा प्रोडक्शन वाली ब्रीड्स होती हैं, जिनको अधिकतर क्षेत्रों के अंदर अधिक दूध उत्पादन के लिए पाला जाता है। अब अपन बात करते हैं इसके अदर कैरेक्टर की। अदर कैरेक्टर भी इसको देखने से ही अपने को पता चलती है। इसका शरीर है वो आगे से पतला व पीछे से चौड़ा होता है। शरीर है आगे से पतला व पीछे से चौड़ा, अर्थात तिकोने आकार का होता है। आगे से पतला व पीछे से चौड़ा, अर्थात कैसा होता है, तिकोना होता है। पूछा जाए तिकोने आकार की भैंस कौन सी होती है, तिकोना आकार किस नस्ल की भैंस का होता है, तो भदावरी ब्रीड का जो है वो पाया जाता है। फिर बात करते हैं सींग इसके मोटे होते हैं, सींग मोटे व चपटे होते हैं, सींग मोटे व चपटे होते हैं, और जो है वो पीछे की ओर मुड़े हुए होते हैं, दिखाई दे रहा है पीछे की ओर मुड़े हुए, चपटे हुए पीछे की ओर मुड़े हुए, पीछे की तरफ मुड़े हुए। ये इसकी स्पेशल कैरेक्टर होती है। इसके अलावा अपन देखें इसके अंदर दूध उत्पादन तो कम होता है, लेकिन इसमें दुग्ध सीराएं उभरी हुई होती हैं। तो अयन छोटा होगा लेकिन दुग्ध सीराएं उभरी हुई, अयन छोटा व दुग्ध सीराएं उभरी हुई, जो मिल्क वेन्स होती हैं वो उभरी हुई पाई जाती हैं, दुग्ध सीराएं उभरी हुई।
ये इसके स्पेशल कैरेक्टर होते हैं। दूध उत्पादन की बात करें, दूध उत्पादन ज्यादा तो नहीं होता है, लेकिन इसमें जिसमें कम दूध उत्पादन होता है उसकी क्या कैरेक्टर होती है कि उसमें फैट परसेंटेज उतना ही ज्यादा होता है, लेकिन इस भैंस में इतना ज्यादा होता है कि बाकी किसी अन्य पशु में इतना वसा पाई नहीं जाती है। सभी की बाकी सभी से अपन कल्पना ही नहीं कर सकते हैं, अपन उनसे जो है वो कंपैरिजन ही नहीं कर सकते हैं कि इतना प्रोडक्शन, इतना फैट परसेंटेज भी इसके अंदर पाया जाता है। क्या इसमें अपन बात करें कि इसका प्रोडक्शन कितना है, कितना फैट परसेंटेज है, तो देखिए मिल्क प्रोडक्शन है इसका जो है वो 1000 से 1200 लीटर है वो प्रति ब्यात पाया जाता है। फैट परसेंटेज है वो इसके अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अलग अलग बुक्स में अलग अलग डेटा दिए हुए हैं, जैसे किसी में 11 दिया हुआ है, किसी में 12.9 दिया हुआ है, किसी में 13 दिया हुआ है, किसी में 14 दिया हुआ है। तो अपन एवरेज याद रखें, सभी को कंपेयर करके अपन लिख लेते हैं कि इसमें कितना परसेंट फैट पाई जाती है, तो 12 से 14% लिख लेते हैं अपन। तो इसमें सारी ही कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा अपने को। ऐसा एग्जाम में कहीं नहीं आता है कि इसके अंदर 7 ऑप्शन में आ जाए, 8 आ जाए, फिर 9 आ जाए, फिर सीधा जो है वो 12 के आसपास आ जाए। ऐसा ऑप्शन नहीं आएगा कि 12 आ गया, फिर 13 आ गया, फिर 14 आ गया, ऐसा ऑप्शन नहीं आएगा। इनमें से कोई एक ही ऑप्शन आएगा। सबसे ज्यादा इसी नस्ल में पाया जाता है। बाकी की जितनी भी भैंस की नस्लें हैं उनमें 7 से लेकर 8, 8.5 और 9% लास्ट जाफराबादी में पाया जाता है। बाकी सभी नस्लों में एवरेज फैट है वो 7 से 8% होता है। भेड़ के अंदर भी अपन देखें, भेड़ के दूध में भी 7, 7.5% के आसपास ही फैट पाया जाता है। गाय में तो 4 से 5% ही होता है, बकरी में भी इतना ही होता है। तो सबसे ज्यादा फैट परसेंटेज की बात की जाए तो भदावरी नस्ल की भैंस में पाया जाता है। किसी भी पशु की बात पूछी जाए, जो पशु दूध देते हैं, दूध देने वाले पशु होते हैं, उनके अंदर अपन बात करें कि सबसे ज्यादा किस पशु के दूध में वजन, किस पशु के दूध में वसा पाई जाती है, तो किस में पाई जाती है, भदावरी में पाई जाती है। इतना ही याद रखें। इन सभी का वजन अपने को याद रखने की जरूरत नहीं है। अपन हर एक चीज जो एग्जाम में पूछी नहीं जाती है उसके बारे में अपन डिस्कस नहीं कर रहे हैं। वजन एवरेज 500 550 किलोग्राम जो है वो गाय भैंस का पाया जाता है। भैंस का थोड़ा हैवी होती है, वो 500 से 600 होती है। गायें जो होती हैं वो जो है वो लगभग 400 से 500 किलोग्राम के आसपास होती है, जिनमें से 50 किलोग्राम जो मैंने बताया है उसमें से एवरेज में से 50 किलोग्राम कम कर लोगे तो वो तो मादा पशु का वजन होता है, 50 किलोग्राम कम कर दोगे वो भैंस का वजन होता है, और 50 किलोग्राम ज्यादा कर दोगे तो वो किसका होता है, नर पशु का होता है। बस ज्यादा कोई इसमें याद रखने वाली चीज नहीं है जो एग्जाम में पूछी जाती है। अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट ब्रीड की, जिसका नाम आता है जाफराबादी। जाफराबादी नस्ल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नस्ल है, जिसके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है, तो बताया था मैंने जब आपको गिर नस्ल पढ़ाई थी तो बताया था मैंने इसका दूध उत्पादन इसका जो उत्पत्ति स्थान है वो कहाँ माना जाता है, तो उस टाइम बताया था मैंने आपको इस नस्ल का ओरिजिन प्लेस है वो गुजरात का काठियावाड़ के गिर जंगल, गुजरात के काठियावाड़ के गिर जंगल, काठियावाड़ के गिर जंगल है, वहां पर ये नस्ल पाई जाती है। और काठियावाड़ी नस्लों की क्या विशेषता होती है? उनका माथा चौड़ा एवं उभरा हुआ पाया जाता है, ये स्पेशल कैरेक्टर होती है। जबकि इसके अंदर भी अपन देखते हैं, गिर की तो अपन देख ही चुके हैं, इसके अंदर भी आपको दिखाई दे रहा होगा माथा चौड़ा होता है इसका, उभरा हुआ पाया जाता है। अगला अपन बात करते हैं, ये क्वेश्चन जो है वो सुपरवाइजर 2015-13 में भी पूछा गया है और इसके अलावा कई बार जेट एग्जाम में, आईसीआर एग्जाम में इसका ओरिजिन प्लेस पूछा गया है। गुजरात के काठियावाड़ के गिर जंगल पाए जाते हैं। फिर बात करें अपन इसका जो वितरण स्थान है वो कहाँ है, तो इसी के आसपास के एरिया आते हैं, जूनागढ़ है, कच्छ है, जामनगर है, वहां पर ये पाई जाती है, जूनागढ़, कच्छ व जामनगर। अब अपन बात करते हैं इसकी कैरेक्टर्स की। स्पेशल कैरेक्टर क्या होती है, तो सारी कैरेक्टर इसको देखने पर ही दिखाई दे रही है। सबसे पहला तो इसका भारी भरकम शरीर दिखाई दे रहा है, तो उससे अपन ध्यान रखते हैं कि ये जो है वो भैंस की सबसे भारी नस्ल है। पहला पॉइंट, सबसे भारी नस्ल है। सबसे हैवीएस्ट बॉडी होने के कारण इसे क्या कहा गया है, मिनी एलिफेंट के नाम से भी जाना जाता है। मिनी एलिफेंट, छोटा हाथी, मिनी एलिफेंट के नाम से प्रसिद्ध नस्ल ये मानी जाती है। सबसे हैवीएस्ट बॉडी होती है, सबसे भारी शरीर भार वाली होती है, इस कारण जो है इसे मिनी एलिफेंट कहा जाता है। सबसे हैवीएस्ट वजन की अपन बात करें कितना होता है, तो लगभग 500 से 600 किलोग्राम इसका वजन पाया जाता है, तो इसी कारण इसे मिनी एलिफेंट कहते हैं। फिर नेक्स्ट इसकी कैरेक्टर्स की बात करते हैं, तो सारे कैरेक्टर इसको दिखाई दे रहे हैं। पहला कैरेक्टर तो बताया मैंने गिर नस्ल का कि इस नस्ल को जो है वो माथा भारी व ऊंचा उठा हुआ होता है। तो नेक्स्ट कैरेक्टर देखते हैं, माथा भारी व ऊंचा उठा हुआ, वह ऊंचा उठा हुआ होता है, जो देखने पर इसको दिखाई दे रहा है। फिर और क्या चीज दिखाई दे रही है इसको देखने पर, इसके सींग देखो सबसे चौड़े होते हैं, तो सींग सबसे चौड़े, सींग सबसे चौड़े, सींग सबसे चौड़े पाए जाते हैं। इसी के साथ में सींग नीचे की तरफ मुड़े हुए, नीचे की तरफ मुड़े हुए, ये इसकी स्पेशल कैरेक्टर होती है। अब जो शरीर भार में भारी होगी उसको किस पर्पज से काम में लाया जाएगा, एग्रीकल्चर पर्पज से काम में लेंगे, तो कृषि कार्य हेतु उपयुक्त मानी जाती है, कृषि कार्य हेतु उपयुक्त मानी जाती है ये ब्रीड। तो ये अपने ब्रीड हो गई जाफराबादी। इसके बाद अपन ध्यान रखें इसका दूध उत्पादन कितना पाया जाता है, तो देखें इसका दूध उत्पादन है वो 1400 लीटर है प्रति ब्यात। मिल्क प्रोडक्शन है 1400 लीटर है वो प्रति ब्यात इस नस्ल का पाया जाता है। वसा प्रतिशत बताया मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको, 7 से 9% तक पाई जाती है। एक इसके अपन बारे में बात ध्यान रखें कि इसका कम ब्यात काल में ही सर्वाधिक दूध उत्पादन होता है। तो एक पॉइंट याद रखें, कम ब्यात काल में सर्वाधिक दूध, कम ब्यात काल में सर्वाधिक दूध, ये भी स्पेशल कैरेक्टर होती है। ये अपने भैंस की नस्ल हो गई। जाफराबादी इंपॉर्टेंट ब्रीड है, इसके बारे में इंपॉर्टेंट चीज है। गुजरात के काठियावाड़ है, उत्पत्ति स्थान सबसे ज्यादा जो पूछा जाता है। इसके अलावा मिनी एलिफेंट सबसे भारी होने के कारण और कृषि कार्य में उपयोगी मानी जाती है। इसके बाद ये अपनी जो ब्रीड हो गई वो हो गई जाफराबादी। अब अगली नेक्स्ट ब्रीड अपन पढ़ते हैं सूरती। सूरती नस्ल के बारे में देखें, इसका उत्पत्ति स्थान क्या आता है, कहाँ पर ये पाई जाती है। तो देखिए सबसे पहले बात करें उत्पत्ति स्थान की, तो ये याद रखना है इसके बारे में। सूरती जो नस्ल है उसका नाम सूरती है, लेकिन इसका उत्पत्ति स्थान सूरत नहीं है, इतना याद रखना है। उत्पत्ति स्थान कहाँ पर है? गुजरात का बड़ौदा, खेड़ा व नडियाद, खेड़ा और नडियाद जिला है, वहां पर ये मुख्य रूप से पाई जाती है ये नस्ल। ये क्वेश्चन सुपरवाइजर 2015 में पूछा गया भी है, जिसके अंदर ऑप्शन में आपके बड़ौदा था, सूरत भी था, लेकिन ये कहाँ पर पाई जाती है? बड़ौदा में पाई जाती है। अगला अपन बात करते हैं इसका वितरण स्थान कहाँ पर माना जाता है। तो वितरण स्थान की बात करें तो ये नस्ल है राजस्थान के उदयपुर डिस्ट्रिक्ट है, इसके अलावा इसके आसपास के क्षेत्र है बांसवाड़ा है और डूंगरपुर है। बांसवाड़ा और डूंगरपुर के अंदर ये नस्लें पाई जाती है। तो ये तो इसका हो गया वितरण स्थान। उदयपुर जिले के अंदर आपको ये दिखाई दे जाएगी, आपको आसानी से। बांसवाड़ा डूंगरपुर में भी पाई जाती है, लेकिन हम यहाँ उदयपुर में देख रहते हैं तो मैंने इस नस्ल को करीब से देखा है। इस नस्ल की सारी कैरेक्टर जो है वो मैंने देखी है, रियल में ऐसी ही कैरेक्टर इन ब्रीड्स की पाई जाती हैं। अब बात करें इसकी कैरेक्टर होती क्या क्या है, किस तरीके से अपन इसको याद रखते हैं। तो जो सबसे ज्यादा कैरेक्टर जो एग्जाम में पूछी जाती है, बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है, चाहे किसी भी तरीके से जनरल एग्जाम हो, जैसे कोई भी एग्जाम हो, कंपटीशन एग्जाम हो, जेट, ICAR, BHU, SSC, इस तरह के कोई भी एग्जाम हो, उनके अंदर सीधा सीधा क्वेश्चन पूछते हैं। दराती आकार के या हंसी आकार सींग या सीकल टाइप सींग किस नस्ल की प्रमुख विशेषता है। तो इसके सींग जो है वो कैसे होते हैं, दराती आकार होते हैं। सींग है वो दरातीकार, दराती को ही हंसिया भी कहते हैं, तो हंसियाकार भी कह सकते हैं, या फिर हंसिया को इंग्लिश में सीकल कहा जाता है, तो सीकल टाइप सींग भी कहा जा सकता है। तो सींग दरातीकार, हंसियाकार या सीकल टाइप पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें अपन देखें ये नस्ल जो है इसकी और क्या कैरेक्टर होती है, और कैरेक्टर जैसे इसके अंदर आपने देखा होगा ये नस्ल जो है पेट है इसका नाव के आकार का होता है, पेट नाव के आकार का, वेज शेप्ड होता है इसका पेट, नाव के आकार का होता है, वेज शेप जिसे कहते हैं। इसके अलावा इसको हल्के कामों के लिए उपयुक्त माना जाता है, तो हल्के कामों हेतु उपयुक्त। वैसे ये हल्की श्रेणी में भी आती है, हल्के कामों हेतु उपयुक्त। शरीर भार में भी ये हल्की श्रेणी में आती है, जैसे सबसे ज्यादा हैवीएस्ट शरीर भार वाली जैसे मुर्रा है, नीली रावी है, इसके अलावा जाफराबादी है, भारी शरीर भार वाली नस्लें हैं। मध्यम के अंदर बाकी अदर आ जाएंगी, और जो हल्की नस्लें हैं उसके अंदर नागपुरी है, सूरती है, ये हल्के शरीर भार वाली भी आते हैं। इसके बाद इसमें नेक्स्ट बात करें अपन, इस नस्ल के बारे में पूछा जाता है, इसकी गर्भकाल की अवधि पूछी जाती है। गर्भकाल की अवधि की बात करें अपन, बाकी अदर नस्लों के बराबर ही होती है, लेकिन फिर भी इसके अंदर गर्भकाल की अवधि पूछी जाती है, स्पेशली जो एग्जाम में पूछी जाती है तो 305 दिन इसके अंदर गर्भकाल की अवधि पाई जाती है। गर्भकाल है इसका, गेस्टेशन पीरियड है वो 305 दिन होता है। इसके बाद अपन देखें इसका दूध उत्पादन कितना होता है, इतनी कैरेक्टर इसमें याद रखनी है। दूध उत्पादन 1500 से 1700 लीटर प्रति ब्यात पाया जाता है। फिर पूछे फैट परसेंटेज कितना होता है, तो ज्यादा कोई विशेष नहीं होता है, 7 जो है 7.5% से 8% के बीच में इसमें पाया जाता है, 7, 7.5, 8 इतना ही सभी नस्लों में होता है। तो किसी भी एक पर्टिकुलर नस्ल में अपने को याद रखने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ सबसे ज्यादा जिसका होता है उसके बारे में अपन याद रख सकते हैं। तो ये अपनी ब्रीड हो गई सूरती, इतनी बातें इसके बारे में याद रखनी है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन मेहसाना नस्ल की। मेहसाना नस्ल है वो कहाँ पर पाई जाती है, तो देखिए ओरिजिन प्लेस आता है इसका गुजरात का है, तो गुजरात की, लेकिन गुजरात में कहाँ पाई जाती है, तो गुजरात में गुजरात में मेहसाना, इसके अलावा बनासकांठा, बड़ौदा, बनासकांठा, साबरकांठा, मेहसाना, बड़ौदा, बनासकांठा, साबरकांठा, इन क्षेत्रों के अंदर जो है ये मुख्य रूप से पाई जाती है, इसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है। अगला अपन देखें इसका वितरण स्थान कहाँ पर है, तो वितरण स्थान के अंदर मुख्य रूप से ये जो नस्ल है वो राजस्थान का जालोर जिले में पाई जाती है, राजस्थान में जालोर जिले में पाई जाती है। फिर नेक्स्ट देखते हैं इसकी कैरेक्टर क्या होती है, क्या स्पेशल कैरेक्टर होती हैं जिनके कारण इस नस्ल को मुख्य रूप से जाना जाता है। स्पेशल कैरेक्टर क्या होती है, तो देखिए इस नस्ल की स्पेशल कैरेक्टर होती है, इस नस्ल के अंदर इसको द्विसंकर संकरण से डेवलप किया गया है, द्विसंकर संकरण से विकसित है, संकरण से विकसित होती है। अब किस किस का क्रॉस है तो आसानी से याद रख सकते हैं, छोटी सी ट्रिक है MMS। MMS तो याद रख सकते हैं, सिंपल सी ट्रिक है। हमारी भैंस के सींग मुख की तरफ जा रहे हैं, कौन सी ब्रीड हो सकती है, सभी जगह पर प्योर ब्रीड नहीं है। आप एक पर्टिकुलर किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं वहां के अनुसार मैं आपको सारी ब्रीड्स पढ़ा रही हूँ, तो आप देख लीजिए आपकी कौन सी ब्रीड है और आपने लगातार उस ब्रीड को उसी ब्रीड के साथ क्रॉस कराया तो प्योर ब्रीड है, अदरवाइज वो ब्रीड है वो कैसी हो गई है, इम्प्योर हो गई है, वो अशुद्ध नस्ल है, किसी भी तरीके से उसका कोई नाम नहीं दे सकते हैं, वो लोकल ब्रीड में आती है। तो सभी पर्टिकुलर सभी जगह पर सभी अलग अलग नस्लों के नाम नहीं पाए जाते, वो लोकल ब्रीड्स होती है। कुछ ही ब्रीड्स होती है जो प्योर ब्रीड होती है, जो एक पर्टिकुलर जगह पर पाई जाती है या फिर इनको दूसरी जगह पर पालने के लिए ले जाया जाता है और वहां पर पर्टिकुलर उसी ब्रीड के साथ क्रॉस कराएंगे तभी वो प्योर रहती है। तो ये याद रखना है बच्चों आपको। MMS से अपन देखें किस किस का क्रॉस है, तो पहले M से अपन देख सकते हैं मेहसाणा, पहले M से मेहसाणा, अब किसका क्रॉस है? दूसरे M से अपने कौन सी नस्ल आती है? M से मुर्रा आती है। S से कौन सी आती है? सूरती आती है। तो मुर्रा और सूरती के क्रॉस से ये डेवलप की गई है। और इस नस्ल का दुग्ध काल सर्वाधिक लंबा होता है, दुग्ध काल सर्वाधिक लंबा, दुग्ध काल सर्वाधिक लंबा, लगभग 325 दिन है ये दूध देती है। बाकी अदर ब्रीड्स जो होती हैं भैंस की, गाय लगभग 300 दिन दूध देती है, भैंस है वो 310 दिन के आसपास देती है, जबकि ये ब्रीड है वो 325 दिन तक जो है वो दूध देती है। इसी के कारण इसको कहा गया है दुग्ध काल सर्वाधिक लंबा होता है। देखो इसके करेक्टर आपको दिखाई दे रहे हैं, मुर्रा के जैसे इसमें सींग मुड़े हुए हैं, शरीर में देखने पर भी आपको मुर्रा जैसी दिखाई दे रही है, लेकिन इसके शरीर पर लंबे लंबे बाल पाए जा रहे हैं, वो किसके करेक्टर दिखाई दे रहे हैं? सूरती नस्ल के दिखाई दे रहे हैं। इस तरीके से आप आसानी से इनको देखने पर पहचान सकते हैं कि किस किस के क्रॉस से ये डेवलप की गई है। इसके बाद अपन बात करते हैं इसके जो प्रोडक्शन है वो कितना होता है, मिल्क प्रोडक्शन है तो वो होता है इसका 1800 लीटर प्रति ब्यात होता है। वसा की ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, फिर भी अपन याद रखें वसा तो 8% पाई जाती है, एवरेज ही होती है 7 से 8 ही पाई जाती है सभी के अंदर। इतना अपने को इस नस्ल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट और लास्ट नस्ल की अपन बात करते हैं, वो आती है नीली रावी। नीली रावी जो नस्ल है उसकी क्या स्पेशल कैरेक्टर होती है, कहाँ पर वो मुख्य रूप से पाई जाती है, उसके बारे में अपन डिस्कस करते हैं। एक मिनट बच्चों थोड़ा सा, हाँ देखिए इसके बारे में मैं पहले ही बता चुकी हूँ आपको, जब मैंने आपका इसका जो है वो क्लासिफिकेशन बताया था तब बताया था कि क्या चीज है, इसका ओरिजिन प्लेस है। ओरिजिन प्लेस में उत्तर भारतीय नस्लों में दो ही नस्लें आती हैं, मुर्रा और नीली रावी। दोनों ही नस्लों का उत्पत्ति स्थान पंजाब है। तो नीली रावी नस्ल का उत्पत्ति स्थान है वो पंजाब के अंदर ही है, लेकिन पंजाब का फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट है वो इसका उत्पत्ति स्थान माना जाता है, पंजाब का फिरोजपुर जिला। अब बात करें इसकी स्पेशल कैरेक्टर की, तो इस नस्ल को नाम तो जो है वो रावी नाम है। इस नस्ल का क्या नाम है? रावी। लेकिन इसको नीली नाम दे दिया गया। क्यों नाम दे दिया गया नीली रावी? क्योंकि ये नस्ल है वो पंजाब के अंदर एक नदी है सतलज नदी, जो इस फिरोजपुर के आसपास बहती है। तो सतलज नदी का पानी नीला होने के कारण, पानी तो वैसे नीला नहीं होता है लेकिन आकाश का रंग नीला होता है, जिसके कारण पानी का कलर नीला दिखाई देता है, और उसके कारण नीला दिखाई देने के कारण इसको क्या नाम रख दिया गया, उस पानी का नीला दिखाई देने के कारण और ये आसपास के क्षेत्र में पाई जाने के कारण इसे नाम रख दिया गया नीली रावी। इसी के कारण इसका नाम पड़ा नीली रावी। तो रावी नाम है लेकिन नाम इसका नीली रावी नाम रख दिया गया। अब अपन बात करते हैं इसके जो है वितरण स्थान। तो वितरण स्थान इसका कुछ आता नहीं है, सीधा ही अपन कैरेक्टर से बात करते हैं। कैरेक्टर क्या होती है, तो सारी की सारी कैरेक्टर इसको देखने पर साफ साफ अपने को दिखाई दे रही है। पहला अपन देखते हैं, पहला पॉइंट आता है, इसे पंच कल्याणी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जानते हैं? पंच कल्याणी के नाम से प्रसिद्ध होती है। पंच कल्याणी के नाम से क्यों प्रसिद्ध होती है? क्योंकि शरीर के 5 पार्ट होते हैं। शरीर का रंग ब्लैक कलर होता है, रंग काला होता है, लेकिन शरीर के 5 पार्ट पर व्हाइट रंग के स्पॉट पाए जाते हैं, जिसके कारण इसे पंच कल्याणी के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए पंच कल्याणी के नाम से क्यों जानते हैं? व्हाइट स्पॉट होने के कारण। कहाँ कहाँ पर व्हाइट स्पॉट होते हैं? तो देखिए इस नस्ल का चेहरा है, इसका माथा है, इसका थूथन है, टांगों का निचला भाग है, पूंछ का अंतिम किनारा है। वहां पर शरीर के 5 पार्ट है, वहां पर सफेद रंग का धब्बा पाए जाने के कारण इसे पंच कल्याणी के नाम से जाना जाता है। तो पॉइंट अपन लिखे, इसका चेहरा, माथा, फोरहेड होता है वो, थूथन, थूथन किसको कहते हैं? मजल को कहा जाता है। मजल क्या होती है? नाक के आगे का जो पार्ट होता है जिसके द्वारा श्वसन गति ज्ञात की जाती है, ये वाला जो पार्ट होता है, दोनों तरफ नथुने पाए जाते हैं, उस पार्ट को क्या कहा जाता है? मजल कहा जाता है या थूथन कहा जाता है। तो इसका चेहरा, माथा, थूथन व टांगों का निचला भाग, टांगों का निचला भाग और पूंछ का अंतिम किनारा, निचला भाग व पूंछ का अंतिम किनारा, पूंछ का अंतिम किनारा सफेद रंग का होता है, अंतिम किनारा सफेद रंग का होता है। और इसी के कारण क्या इसको क्या नाम दिया गया है? पंच कल्याणी के नाम से जाना जाता है। इसी के बाद में नेक्स्ट पॉइंट अपन देखते हैं, इस नस्ल की आंखें हैं वो सफेद होती हैं। आंखें कैसी होती है? सफेद होती हैं। और आंखें सफेद होने के कारण इन्हें क्या कहा गया है? आंखों को वॉल आइज कहा जाता है। आंखों को क्या कहा जाता है? वॉल आइज कहा जाता है। तो देखिए कैसी सफेद होती है ये जो नस्ल है, आपको इसमें दिखाई दे रहा होगा, इस व्हाइट स्पॉट दिखाई दे रहा है, ये क्या है? इसकी स्पेशल कैरेक्टर होती है, आंखें सफेद होने के कारण इन्हें वॉल आइज कहा जाता है। इसका एक क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व भी कराया था, जब मैंने आपको वो क्वेश्चन आंसर सॉल्व कराए थे तो उसके अंदर मैंने आपको पूछा था कि नीली भैंस की नीली रावी नस्ल की आंखें सफेद रंग की पाई जाती है, उन्हें क्या कहा जाता है? वोल आइज कहा जाता है। उसके अंदर बिल्कुल करीब से दिखाई गई थी भैंस, जिसके आंखों का रंग बिल्कुल सफेद दिखाई दे रहा था। इसमें भी आपको दिखाई दे रहा होगा सफेद रंग की इसकी आंखें पाई जाती है। अब बात करते हैं इसके नेक्स्ट कैरेक्टर की, और क्या कैरेक्टर इस नस्ल की पाई जाती हैं। तो इस नस्ल को मुख्यतः गहरी जुताई के काम में लेते हैं। इसके नर को मुख्यतः गहरी जुताई व पडलिंग के काम में लेते हैं। वैसे पडलिंग भी एक तरह की जुताई होती है, लेकिन ये धान के खेत में जुताई होती है, तो पडलिंग के काम हेतु उपयोग में लेते हैं, काम हेतु उपयोग में लेते हैं। तो ये इसका पर्पस हो गया। अगला अपन बात करें इसके दूध उत्पादन है वो कितना होता है, तो मिल्क प्रोडक्शन है इसका 1500 से 1800 लीटर होता है। बताया मैंने आपको अधिकतर नस्लें हैं वो 1800 के अंदर ही निपट जाएंगी, 1500 से 1800 में ही आती है सभी तरह की। किसी का 1500 से 1700 है, किसी का 1400 है, इतना ही सभी नस्लों का पाया जाता है। सबसे ज्यादा 1500 से 2500 लीटर मुर्रा का होता है। फैट परसेंटेज भी एवरेज ही होता है, 8% इसमें वसा पाई जाती है। ये अपने भैंस की ब्रीड है नीली रावी। इन विशेषताओं के कारण इसको देखने पर ही पता चल रहा है, सारी कैरेक्टर, स्पेशल कैरेक्टर सभी इसको दिखाई दे रही है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं अगली जो ब्रीड है। इतनी ब्रीड अपने डिटेल में सिलेबस में थी, अब बाकी आने वाली जो ब्रीड्स हैं उनके सिर्फ नाम आप देख लीजिए, कोई स्पेशल पॉइंट होगा तो मैं आपको बता दूंगी। तो देखिए टोडा नस्ल है, ये दक्षिण भारत की प्रमुख नस्ल है जो तमिलनाडु में पाई जाती है। ये दक्षिण भारत या आदिवासी जाति के नाम पर, दक्षिण भारत या आदिवासी जाति के नाम पर, आदिवासी जाति के नाम पर इसका नाम टोडा रखा गया, इसका नाम टोडा रखा गया। ट्राइबल कास्ट है और उसका नाम टोडा है, उसी के नाम के कारण जो है इसका नाम टोडा रखा गया है। इस तरीके से ये दिखाई देती है, आप देख सकते हैं इसके सींग है, इस तरीके से इसकी बॉडी का आकार है, ऐसी ये दिखाई देती है। नेक्स्ट अपन बात करें अगली नस्ल आती है नागपुरी। नागपुरी नस्ल है, ये महाराष्ट्र की नस्ल है। कहाँ की नस्ल है? महाराष्ट्र की नस्ल है। इसे इलिचपुरी के नाम से भी जाना जाता है। ये भी भैंस की हल्की श्रेणी में आने वाली नस्ल है, हल्की श्रेणी की नस्ल है, लाइट वेट होती है बॉडी वेट में। अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट, कैसे पहचाने, इनको देखकर ही पहचान सकते हैं, इनके सींग कैसे हैं, इनकी बॉडी की शेप कैसी है, उसी के आधार पर इनको पहचाना जा सकता है। मुख्य रूप से इनके सींगों को देखकर पशुओं की पहचान की जाती है, भैंस की स्पेशली अपन बात करें तो। ये देखिए, ये है नागपुरी। नेक्स्ट आती है कालाहंडी। कालाहंडी नस्ल जो है वो ये ऐसी आपको दिखाई देती है, जो फोटो में आपको बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रही है। कालाहंडी के बारे में अपन देख चुके हैं, ये मध्य भारतीय नस्ल है। मुख्य रूप से कहाँ पाई जाती है? ओडिशा में पाई जाती है, उड़ीसा।
ये इसका ओरिजिन प्लेस है, ये ऐसी दिखाई देती है। अगला अपन बात करें पंधारपुरी। पंधारपुरी नस्ल है, ये भी मध्य भारत की नस्ल है जो कि महाराष्ट्र में पाई जाती है। पंधारपुरी महाराष्ट्र की नस्ल है, पहले लिख चुकी हूं मैं, बता चुकी हूँ आप लोगों को। ये ऐसे इसकी दिखाई देती है, इस तरीके से इसकी पूंछ पाई जाती है, ये इसके सींगों का आकार होता है, ऐसे इसका मुंह की शेप होती है। नेक्स्ट नस्ल आती है मराठवाड़ी। मराठवाड़ी नस्ल है, ये भी कहाँ पर पाई जाती है? मराठवाड़ी नस्ल भी महाराष्ट्र की ही नस्ल है। मराठवाड़ी से ही अपन याद रखेंगे महाराष्ट्र, ये भी प्रमुख महाराष्ट्र की नस्ल है। इसके रंग किए हुए हैं इसके सींग, ऐसा नहीं है कि इसके लाल कलर के सींग है, कलर किए हुए हैं। साफ नहीं दिखाई दे रहा, बिल्कुल क्लियर तो दिख रहा है बच्चों? हाँ, अगला देखिए चिलिका। चिलिका ब्रीड है, ये भी मध्य भारतीय नस्ल है और ये भी ओडिशा की है। कहाँ की है? ओडिशा की है। कालाहंडी और चिलिका दोनों ही नस्लें ओडिशा की ब्रीड है। हाँ, अगला अपन बात करते हैं, नेक्स्ट आती है बन्नी। बन्नी नस्ल को कुंडी के नाम से भी जाना जाता है, जो कि गुजरात की नस्ल है। ये गुजरात की नस्ल है, गुजरात के कच्छ के आसपास के एरिया में ये पाई जाती है। ऐसी ये दिखाई देती है देखने पर। ये सारी ब्रीड हैं, अपन ने सारी ब्रीड्स के नाम लिख लिए हैं, सभी की इमेजेस देख लिए हैं, सारी चीजें अपन ने क्लियर कर ली हैं। जितना अपने डिटेल में था उतना अपन ने डिटेल में डिस्कस कर लिया। अब भी अगर आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा बच्चों लाइक कीजिए, अच्छे से शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा मैटर है, अच्छा मैटर मैं आप लोगों के पास लेके आ सकूं। आज के लिए अपन इतना ही पढ़ेंगे। आज अपन ने भैंस की ब्रीड पढ़ी है, नेक्स्ट क्लास में अपन और एक नया जो पशु है उसकी नस्लें लेकर आएंगे। तब तक के